आज का टॉपिक जो है वो पृष्ठ तनाव है। अब पृष्ठ तनाव की परिभाषा क्या होती है? पृष्ठ मतलब अब शाब्दिक अगर देखते हैं, पृष्ठ मतलब होता है सतह, और सतह मतलब ये ऊपर सरफेस, सरफेस पे, और तनाव मतलब खिंचाव, यानी कि सरफेस पे होने वाले तनाव को या खिंचाव को पृष्ठ तनाव कहते हैं। ओके गाइस, मान लीजिए किसी भी सतह पर होने वाली खिंचाव को या तनाव को पृष्ठ तनाव कहते हैं। तो ये हो गई इसकी परिभाषा। तो अगर आप इसको एग्जाम्पल पर देखते हैं तो आप एक बीकर लीजिए या गिलास लीजिए, उसमें जल भरिए। जल भरने के बाद में आप यहाँ पे देखेंगे जो जल का ऊपरी सतह होता है, ऊपरी पृष्ठ होता है, वो कुछ इस शेप में बना होता है, कुछ इस शेप में बना होता है। ओके गाइज, तो ये जो शेप होगा ये पृष्ठ तनाव, जल के पृष्ठ तनाव का यहाँ पे उठा रहेगा, यहाँ पे उठा रहेगा और बीच में हल्का सा गड्ढा रहेगा। ये जल का पृष्ठ तनाव है। ओके गाइज, अगर यहीं पे आप जो है एक बीकर लीजिए और उसमें भर दीजिए एच जी यानी कि पारा। अगर आप यहाँ पे पारा भर देते हैं एच जी, ओके गाइज, या पारा, अगर यहाँ पे आप पारा भर देते हैं तो आप ऐसा देखेंगे उसका पृष्ठ तनाव कुछ इस टाइप में, इस टाइप में, यानी कि दोनों कोर अंदर की तरफ धंसे रहेंगे, बीच में उठा रहेगा। ओके गाइस, तो ऐसा होगा तो ये हो जाएगा पृष्ठ तनाव। ये पारे का सबसे सबसे ज़्यादा पृष्ठ तनाव किसका होता है? पारे का। अगर आप पारे को हाथ हथेली पर रख के आप उसको किसी भी प्रकार से किसी किसी तरह से आप उसको दबाएंगे तो आपकी उंगली में या हथेली में आप वो पारा नहीं लगेगा, वो अपने आप को ही आप, आपस में ही ऐड कर लेता है। क्योंकि क्योंकि पृष्ठ तनाव जो है पारे में सबसे ज़्यादा होता है। अगर आप वही जल की बूंद को, एक बूंद को रखते हैं उसको ऐसे ऐसे लगा करेंगे तो आपकी उंगली में भी जल लग जाएगा। ओके गाइस, तो ये हो गया पृष्ठ तनाव। अब अगर आप इसका सूत्र निकालना चाहते हैं तो सूत्र निकालने के लिए मान लीजिए इसको पारे वाले आ, मिटा देते हैं और इसी पे ही बता देते हैं। ओके गाइज, इस बीकर वाले पे तो मान लीजिए यहाँ से आपने जल का थोड़ा सा बूंद लिया। अब यहाँ पे देखा गया जो जल की बूंद होती है उसमें तो एक अणु तो होंगे नहीं जल के, कई, कई सारे होंगे। तो यहाँ पे मान लीजिए जल के अणु डाल दिए आपने, जल के अणु डाल दिए। अब यहाँ पे आपने देखा यहाँ पे एक बिंदु ए लिया, एक बिंदु बी लिया। अब इनके दोनों के बीच में लगा रहा है फोर्स, फोर्स लगा रहा है वो पृष्ठ तनाव वाला। गाइज, तो यहाँ पे अब ये अगर इधर से बाकी जो जल हैं वो इधर से इस पे फोर्स डालेंगे, ये अणु इधर से फोर्स फोर्स डालेगा और ये अणु इधर से फोर्स डालेगा, जो कि बाहर की तरफ ये इधर को डालेंगे, ये इधर को डालेंगे और इधर के जो अणु होंगे वो इधर को डालेंगे, वो इधर को डालेंगे। इसीलिए तो पृष्ठ तनाव उत्पन्न होता है, एक दूसरे को खींचते हैं। ओके गाइज, तो ये हो गया पृष्ठ तनाव। अब मान लीजिए ये फोर्स क्या इस पे डाल रहा है, एफ डाल रहा है, इस पे भी एफ ही डाल रहा है। अब अब इन दोनों के बीच की लंबाई यल मान लीजिए, ये लंबाई है ना कि आप ये जो इनके बीच की दूरी है इसको आप एल मान लीजिए। अब इस पे सूत्र क्या तैयार होता है उसको देखिए। सूत्र तैयार होता है टी, टी यानी कि जो है पृष्ठ तनाव is equal to F by L.
गाइस, एफ बाई एल। अगर अब इसकी जो आप बोल, बोल सकते हैं परिभाषा क्या होती है, इसको आप शाब्दिक में बयां कैसे कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं। यदि ए और बी के बीच की लंबाई एल हो, क्या हो, एल हो, और ए और बी पे और जो है उस पे लगने वाला, चारों तरफ से लगने वाला फोर्स या बल क्या हो, एफ हो, तो सूत्र हो जाएगा या कह सकते हैं ए बी जो है वो इसका पृष्ठ तनाव जो है वो क्या होगा, T is equal to F by L, यानी कि फोर्स को लंबाई से भाग दे दीजिए, आपको प्राप्त हो जाएगा पृष्ठ तनाव। गाइस तो ये होगा पृष्ठ तनाव का सूत्र। अब देखिए बात करते हैं इस पे जो है मच्छर क्यों तैरने लगते हैं। आपने देखा होगा मच्छर पृष्ठ जो है पानी पे बैठते हैं और तैरने लगते हैं। क्यों तैरने लगते हैं? जो मच्छर का वेट होता है, क्या वजन जिसको बोलते हैं, वो इस पृष्ठ तनाव से, इस पृष्ठ तनाव से कम होता है और उनके पाद जो होते हैं, पाद मतलब पैर, वो थोड़े उसमें जो है रोए निकले रहते हैं, वो पाद का मतलब झिल्ली का काम करते हैं जल पे तैरने के लिए। तो वो जो है इस पृष्ठ तनाव पे बैठ जाते हैं और पानी में तैरते रहते हैं। तो ये होगा पृष्ठ तनाव। अब इसको मारने के लिए, मच्छर को मारने के लिए आप जल में एक ढक्कन केरोसिन डाल दीजिए। केरोसिन बोलते हैं मिट्टी के तेल को। तो अगर आप इसको मिट्टी के तेल को यहाँ पे डालेंगे तो इसके जो यहाँ पे जो बॉन्डिंग बनी हुई है, अणुओं के बीच पृष्ठ तनाव है, ये जाएगा टूट। जब टूट जाएगा तो नीचे क्या हो जाएगा, जल ही जल, पानी पानी हो गई। तो पृष्ठ तनाव टूटा, जल टूट, जल ही जल हो गया। अब यहाँ से पृष्ठ तनाव टूट गया, इनके बीच का बल क्षीण हो गया और ये मच्छर सीधा गम्मधे अंदर। गाइस, तो ये जल में डूब के मर जाएंगे। तो इसीलिए कहा जाता है गर्मियों में जब कहीं पे जल इकट्ठा हो जाता है तो उसमें क्या कर दीजिए, एक ढक्कन मिट्टी का तेल डाल दीजिए। इसी और जो मच्छर रहेंगे, कीड़े मकोड़े इस जल पे बैठते हैं, वो सीधा अंदर जाएंगे पानी में और मर जाएंगे। ओके गाइज, तो अगर आपके आरी बगल मतलब कि जो आपके चारों तरफ जो गड्ढे हों या पोखर हो, तालाब हो, वहाँ पे अगर मच्छर ज़्यादा बैठते हैं, वहाँ पे मतलब कि अगर ज़्यादा बड़ा पोखर है तो उसमें नहीं डाल सकते हैं, छोटा बड़े गड्ढे गड्ढे हो उसमें पानी इकट्ठा हो, पानी गंदा हो, तो उसमें आप एक, एक ढक्कन मिट्टी का तेल डाल दीजिए, जहाँ उसमें जीवाणु विषाणु होंगे या जो है मच्छर उच्छर बैठते होंगे, जो बीमारी फैलाने, फैलाने कार्य करते हैं, वो सब नीचे जल में जाके डूब जाएंगे और मर जाएंगे। ओके गाइज, तो ये हो गया पृष्ठ तनाव का छोटा सा चैप्टर। ओके गाइज, छोटी सी टॉपिक। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।